नमस्कार, सस्रे का लादाब रामराम, मेरा हुलोदी आपका स्वागत करता हूं अपने चैनल एक संदेश पर सात्यो आज हमिने कैसे विषय पर चर्चा करने जा रहे हैं, कैसे विषय के वारे में बताने जा रहे हैं जो विशे इस समय पूरे भारत और पाकिस्तान में चर्चा का बना हुआ है। जी हाँ, आपने प्रेम कहानियां बहुत सुनी होंगी, आपने प्रेम कहानियों के उपर बनी, फिल्में भी बहुत देखी होंगी। ऐसी ही एक सच्चाई जो अब भारत में भी है। कैसे एक पाकिस्तानी लड़की, कैसे एक पाकिस्तानी महिला आपने प्यार में पाकिस्तान को छोड़कर भारत में रहने के लिए आ जाती है। किस प्रकार से एक PUBG खेलने वाली महिला एक PUBG खेलने वाले लड़के से प्रेम जाल में फस जाती है और प्रेम कर वैठती है जी हाँ ये विल्कुल सत्य घटना है ये घटना है Greater Noida के सचिन की एक पाकिस्तानी महिला से सचिन प्रेम कर वैठता है और ये पाकिस्तानी महिला सीमा हैदर के नाम से जानी जाती है प्रेमी के लिए पाकिस्तान से ग्रेटर नौइडा आई चार बच्चों की माँ सीमा हैदर जिसकी उम्र 27 साल का इस समय मामला सुर्ख्यों में भी है पाकिस्तान से आई महिला थी और सचिन को भी उसके साथ जेल इसलिए भेज दिया गया क्योंकि वो गेर मान्यता प्राप्त नागरिक को अपनी सरण में रखा हुआ था साथ ही साथ सचिन के पिता को भी जेल की हवा खानी पड़ी लेकिन जब कोट में ये माम लगया तो कोट ने जमानत दे दी और कहा ये प्रेम प्रसंग है इसमें कोट कुछ नहीं कर सकती अब उसे कोट से जमानत भी मिल चुकी है उधर सीमा के पती ने साथी अरब से एक वीडियो जारी किया है और उसने कहा है कि मैं मोदी सरकार से ये अपील करता हूँ कि जल से जल मेरी पतनी को मुझे लोटाये जाए सचिन नाम के युबक ने उसे बहला फुसला कर इंडिया बुला लिया है और मैं इंडिया की मीडिया का भी बहुत बहुत धन्यवाद कहना चाहता हूँ जिससे मुझे मेरी पतनी के वारे में पता चला ये कहना है उसके पत पबजी खेल रहे थे, पबजी खेलते खेलते आपस में friendship होई, friendship होने के बाद इनमें आपस में प्रेम हुआ, 12 मार्च 2023 एक ऐसा दिन आता है कि सचिन काट मांडू जाता है, काट मांडू जाकर उधर से पाकिस्तान से आई महिला, सीमा हैदर भी काट मांडू आती है और दोनो का मिलन होता है, पहली बार जब वो मिलते हैं तो तमाम तरीके के कसमे बादे खाते हैं, कि हम अगली बार भी मिलेंगे न जाने क्या-क्या, उनके पीच बारता रही होगी, ये सीमा हैदर खुद बताती है एक इंटर्व्यू में, और सीमा हैदर ने बताया, कि लगवग उन उसके वाद फिर से उन्होंने एक बार जूजना मनाई कि हम एक बार मिलेंगे और साधी भी करेंगे, तो जल्दी में नेपाल के रास्ते से सचिन के साथ बहे भारत आई, भारत में ही नहीं अपितू, नेपाल में ही उन्होंने पसुपतिनाथ के मंदिर में शादी रचाली और हिंदू धर्म अपना लिया पाकिस्तान से आई महिला ये बताती हैं कि यदि अब मैं पाकिस्तान चली गई तो मुझे मेरे टुक्डे टुक्डे कर दे जाएंगे मुझे पर पत्थर बरसाए जाएंगे वही सचिन का कहना ये है कि मैं इनको अपने साथ जीवन पर रखूँगा योगी जी हमारी हेल्प करें और मोदी जी हमारी साहता करें यहां तक कि सीमा हैदर योगी जी से ये गुहार भी लगा रही कि मुझे यूपी में रहने का अफसर प्रिदान करें और मुझे यूपी की नागरिक्ता दें मैं अपने प्रेम को छोड़ कर कहीं नहीं जाओंगे साथी साथ आपको बता दें कि सीमा हैदर जो है उनके चार बच्चे हैं जिन में तीन बेटियां और एक लड़का है तीस साल की सीमा पूरी यात्रा के दोरान बताती है कि उन्हों एक बहुत सी कठनाईयों का भी सामना करना पड़ा भारत के रास्ते आने पर बहुत बार बीजा का भी प्रियोग किया लेकिन बीजा नहीं बन पाया तो वो नेपाल के रास्ते सीधे आ गए गरेटर नौइडा के सचिन के लिए कितना एक महिला पागल होती है कि वो पाकिस्तान को छोड़ कर भारत आ जाती है अब भारत में उसे इतना प्यार मिल रहा है इतने इंटर्व्यूज हो चुके हैं कि वो मंत्र मुख दो गई करें और कह रही है कि मैं कितने मेरे चाहें 아нет टुकड़े कर दो चाहें कुछ भी कर दो नं भारत छोड़ कर नहीं जा सकती महारत में मरना चाहती हूँ भारत की मिट्टी में ही तो यह पूरा प्रेम प्रसंग सीमा हैदर और सचिनका है जोकि एक पबजी फ्रेंड से पप्टी फ्रेंड बनते बनते उनके बीच में प्रेम पिरसंग गुआ और अब वो पती पतनी के रूप में एक दूसरे को सुईकार कर चुके हैं कोड में भी ये बोल चुके हैं कि हम एक दूसरे से बहुत प्रेम करते हैं यहां तक कि जब चार बेटियों का, जो तीन बेटियों का सवाल आता है, तो वो कहता है कि, सचिन भी कहता है कि मैं इनका पिता हूं, और यहां तक कि सीमा हैदर के जो बच्चे हैं वो भी उन्हें पापा पापा कहकर बुलाते हैं, अब कितना इनके बीच यह संबंद चल पा तो हम जब इसी प्रकार की ख़वरों से जोड़े रखेंगे आगे क्या होगा मामले को लेकर भी अपनी राय आपको जरूर देंगे आपकी क्या राय है एक पाकिस्तान से महिला गदर की तरह भारत में आ चुकी है और एक और गदर थिरी सच गदर थिरी बन चुकी है तो साथ कर दो